हेलो फ्रेंड्स, कैसी हो? आइए बढ़िया होंगे। Welcome back to beauty tips by Babli. आज मैं आपको एक इतनी बेहतरीन रेमेडी बताने वाली हूँ जिसमें हम चुकंदर का इस्तेमाल करने वाली है, यानी कि beetroot का इस्तेमाल। इसके फ़ायदे बहुत सारे हैं, सेहत के लिए तो हैं ही, शरीर के लिए, लेकिन स्किन के लिए तो बहुत ज़्यादा है। आज मैं आपको इससे एक फेस मास्क बनाकर बताऊंगी। ये फेस मास्क आपकी स्किन से डार्क स्पॉट्स हैं, पिगमेंटेशन है, रिंकल्स हैं, सनबर्न है या स्किन डल है, इन सबको ठीक करेगा। आपकी स्किन को डेड स्किन साफ होगी, आपकी स्किन चमकदार होगी, गोरा निखार आएगा, पिंकिश गुलाबी निखार आएगा, आपकी स्किन बेदाग बनेगी और बहुत सॉफ्ट भी बनेगी। तो चलिए बताती हूँ इसे कैसे बनाना है। इसे बनाने के लिए सबसे पहले एक बाउल लेना है और आपको लेना है beetroot का पाउडर। आप चाहे तो इसमें beetroot का रस भी ले सकते हैं। ये आपकी स्किन को डिटॉक्सीफाई करेगा, नेचुरल एक्सफोलिएशन करेगा, एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज होती हैं इसमें, और स्किन को इवन टोन करेगा, ग्लोइंग कॉम्प्लेक्स देगा और हाइड्रेट और मॉइस्चराइज करेगा आपकी स्किन को, डार्क स्पॉट्स को हटाएगा। तो इसमें बहुत सारी प्रॉपर्टीज होती हैं, जैसे विटामिन सी होता है, विटामिन ए भी होता है और विटामिन के भी होता है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट भी होते हैं जो स्किन में मेलानिन के प्रोडक्शन को कम करके स्किन को बेदाग बनाने में और निखार लाने में हेल्प करने वाले हैं। इसके बाद लेना आपको बेसन। बेसन लूँगी मैं यहाँ पर दो चम्मच। यह आपकी स्किन से डेड स्किन को रिमूव करेगा, डार्क स्पॉट्स को घटाने में मदद करेगा, आपकी स्किन को निखारने में, वाइट एंड ब्राइट बनाने में बहुत हेल्प करने वाला है। इसके बाद लेना है फ्रेंड्स यहाँ पर टमाटर का रस। इसमें मैं दो चम्मच टमाटर का रस ऐड कर दूँगी। और अगर फ्रेंड्स आपकी स्किन को टमाटर सूट नहीं आता तो आप इसमें दही भी ऐड कर सकते हैं। टमाटर में वो भरपूर विटामिन सी होता है, ए भी होता है, बी भी होता है और लाइकोपीन होता है। एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज भी होती हैं जो स्किन से दाग धब्बों को, पिगमेंटेशन को, झाइयों को इन्हें हटाने में हेल्प करने वाला है, आपकी स्किन को निखारने वाला है, आपकी स्किन को साफ करने वाला है। तो फ्रेंड्स इसके बाद लेना फिर आपको यहाँ पर कच्चा दूध। यहाँ पर कच्चा दूध डाल दूँगी मैं दो तीन चम्मच और मैं इसे अच्छी तरह से यहाँ पर मिक्स कर ले रही हूँ। कच्चा दूध स्किन के सेल्स को ग्रो करता है, उन्हें मजबूत करता है, डेड सेल्स को रिमूव करता है। डार्क स्पॉट्स हैं, पिगमेंटेशन है, रिंकल्स हैं, डेड स्किन है, इन्हें साफ करता है, रिंकल्स को भी हटाता है, झुर्रियों को भी हटाने में हेल्प करता है, डल स्किन को रिपेयर करता है, स्किन को मॉइस्चराइज करता है। तो देखिए कितने सारे काम करता है कच्चा दूध, क्योंकि ये नेचुरल क्लींजर का भी काम करने वाला है, एक टोनर के रूप में भी ये काम करता है स्किन पर और एक मॉइस्चराइजर के रूप में भी काम करता है कच्चा दूध। तो बहुत ज़्यादा अच्छा होता है स्किन के लिए कच्चा दूध, सेहत के लिए तो होता ही है, लेकिन स्किन पर भी ये बहुत कमाल करता है। तो इसलिए फ्रेंड्स सारी चीज़ों को मैंने इसमें अच्छी तरह से ऐड करके मिक्स कर लिया है। यहाँ पर देख रहे हैं आप, मतलब कर रही हूँ।
ऐसे करना है आपको तो बहुत अच्छी रेमेडी बनकर आज तैयार होने वाली है। आपकी स्किन पर पिंक ग्लो आएगा, आपकी स्किन सारी साफ़ होगी, डेड स्किन रिमूव होगी, आपके दाग धब्बे और पिगमेंटेशन या अन्य प्रॉब्लम सब खत्म हो जानी है। तो आपको मिक्स करके इसे अपने चेहरे पर लगाना है और किस तरह से लगाना है अभी आप इसका रिजल्ट देखिएगा और कैसे लगाना है वो भी देखिएगा मेरे हाथ पर। तो आपको पहले अपना चेहरा साफ़ कर लेना है, नॉर्मल पानी से कर लीजिए या कोई फेस वॉश कर लीजिए, माइल्ड फेस वॉश। तो इसके बाद आपको अपने चेहरे पर इसे अप्लाई करना है। देखिए ठीक ऐसे ही जैसे मैं हाथ पर करके दिखा रही हूँ। तो आप खूब अच्छी तरह से इसे अपने चेहरे पर अप्लाई करिएगा। ये आपके डार्क स्पॉट्स भी रिमूव करेगा, पिगमेंटेशन भी रिमूव करेगा, चाहे जितने भी पुराने हो, आपकी स्किन साफ भी होगी और कलर भी आपका फेयर होगा स्किन का, आपके चेहरे का। तो आपको इसे अप्लाई करके लगाकर छोड़ देना है 10 या 15 मिनट के लिए, चाहे तो 20 मिनट के लिए छोड़ सकते हैं। उसके बाद आपको नॉर्मल पानी से अपना चेहरा वॉश कर लेना है। और देखिए मुझे भी 10 मिनट हो गए यहाँ पर, अभी मैं आपको रिजल्ट दिखाती हूँ। तो देख सकते हैं आप मेरे हाथ पर इसका रिजल्ट कितना बेहतरीन आया है। आप देख सकते हैं कलर भी फेयर हो गया है और स्किन ग्लोइंग भी हो गई है, बहुत साफ़ सुथरी स्किन हो गई है। तो ऐसे ही कहीं ज़्यादा अच्छा आपका चेहरा हो जाना है फ्रेंड्स जब आप इसे डेली इस्तेमाल करेंगे। आप इसे हफ्ते में 4 दिन इस्तेमाल कर सकते हैं, 3 दिन इस्तेमाल कर सकते हैं, जितना समय आपको मिले या जितना जैसे आप कंफर्टेबल हो, पर 3 या 4 दिन कंपलसरी है, ऐसे आपको इस्तेमाल करना होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, देखिए मैंने हैंड वॉश कर लिया है तो कितना अच्छा मेरी स्किन का कलर निखर के आया है। आप देख सकते हैं मेरे हाथ पर ग्लो और निखार। ऐसे आपका चेहरा बहुत सुंदर हो जाएगा। सारे डार्क स्पॉट्स जितने भी पुराने हों, जितने भी पुराने चाहे झाइयाँ भी हों, अगर आप इसे ठीक इसी तरह लगाते हैं तो 100% जड़ से ख़त्म हो जानी है आपकी प्रॉब्लम। एक हेल्दी स्किन पाएंगे आप इस फेस मास्क से, झुर्रियाँ भी ख़त्म होंगी, स्किन मॉइस्चराइज भी होगी। फ़र्क देख सकते हैं आप मेरे हाथ में, नीचे से ब्लैक है स्किन, ऊपर से वाइट है, ये फ़र्क आपके सामने है। फ्रेंड्स आप इसे हफ्ते में 4 दिन करेंगे ना तो अपनी स्किन पर विजिबल चेंज पाएंगे, बहुत अच्छी हेल्दी स्किन पाएंगे। तो आपको अपना फेस धोकर पोंछ लेना है सूखे कपड़े से, तौलिए से, और उसके बाद आपको लगाना है एलोवेरा जेल। ये बहुत ज़रूरी है लगाना, ये आपकी स्किन को हाइड्रेट रखेगा, आपके डार्क स्पॉट्स को, झाइयों को, झुर्रियों को हटाने में हेल्प करने वाला है इस रेमेडी के साथ मिलकर। ठीक ऐसे ही लगाना है जैसे मैंने बताया, पहले आपको पैक लगाना है, मास्क लगाना है वो, उसके बाद आपको एलोवेरा जेल ज़रूर लगाना है। ग्लो बना रहेगा, स्किन हाइड्रेट रहेगी, चमकदार बनेगी और बहुत सुंदर स्किन दिखाई देगी आपकी, बिल्कुल भी ड्राई नहीं होगी। सर्दी का मौसम है तो मॉइस्चराइज़र जल्दी उड़ जाता है सर्दियों में, तो ये लगाना बहुत ज़रूरी है, तो आपकी स्किन बहुत अच्छी रहेगी। तो फ्रेंड्स ये रेमेडी 100% वर्किंग है, बिल्कुल नेचुरल है और ऑल स्किन टाइप है।
आपको ठीक ऐसे ही लगानी है जैसे मैंने आपको वीडियो में बताई है। तो इसके बाद एक चीज़ का ध्यान रखना है, आपको कोई भी साबुन या फेस वॉश अपने चेहरे पर नहीं लगाना है बस, और कुछ भी नहीं, बाकी ऑल स्किन टाइप है। तो अगर आपको स्किन की ये प्रॉब्लम है तो आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको हंड्रेड परसेंट बेनिफिट होगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। आपके लिए फिर आऊँगी अच्छी अच्छी रेमेडी लेकर, hundred percent trusted, hundred percent working remedies लेकर आती हूँ आपके लिए। तो आप इन्हें ट्राई करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। अगर आपको ज़रा सा बेनिफिट हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा आकर। फिर आऊँगी आपके लिए अच्छी सी बेहतरीन सी रेमेडी लेकर। Thank you for watching.